जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यिर्मयाह की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका बाईसवां वचन। वचन कहता है, हे विश्वासहीन पुत्रों लौट आओ, मैं तुम्हारी विश्वासहीनता को चंगा करूंगा। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इस पवित्र सामर्थी वचन के लिए। दोस्तों, विश्वास एक ऐसा पुल है, विश्वास एक ऐसी बुनियाद है जो हर रिश्ते के लिए ज़रूरत है। ज़मीन के हर रिश्ते के लिए, चाहे वो पति पत्नी का रिश्ता हो, चाहे वो गुरु और चेले का रिश्ता हो, चाहे वो भाई बहन का रिश्ता हो, चाहे वो पासवान और गुरु और चेले का रिश्ता हो, लेकिन हर रिश्ते के लिए बुनियाद, वो हर रिश्ते के लिए बुनियाद विश्वास होनी चाहिए। विश्वास अगर नहीं है तो हम किसी किसी भी रिश्ते को निभा नहीं सकते। अगर हमारे अंदर विश्वास नहीं है तो हम लंबे अंतराल तक उस रिश्ते को निभा नहीं सकते, उसमें चल नहीं सकते हैं। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि विश्वास रहे। विश्वास एक पुल है जो यीशु मसीह ने परमेश्वर हमारे बीच बांधा है। हम उस पुल के द्वारा चलकर परमेश्वर तक पहुंच सक-, पहुंच सकते हैं। इसलिए यूहन्ना 3:16 कहता है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम किया कि उसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, ताकि जो कोई विश्वास करे वो नाश ना हो बल्कि अनंत काल का जीवन पाए। इसका मतलब परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को पूरे जगत के लिए दिया। यीशु मसीह पूरे जगत के लिए मरा, हर इंसान के लिए मरा, हर लोगों के लिए मरा, हर पूरे जगत के लिए मरा। लेकिन जो कोई विश्वास करेगा वो आशीष पाएगा, जो विश्वास करेगा वो अनंत काल का जीवन पाएगा और सुख पाएगा, सुख भोगेगा। इसलिए दोस्तों, विश्वास अद्भुत है। विश्वास ही है जो हमारे अंदर शक्ति पैदा करता है। विश्वास ही है जो हमारे अंदर सामर्थ्य है उसको लेकर आता है। विश्वास ही है जो परमेश्वर के अधिकारों को हमारे अंदर जगाता है। विश्वास ही है जो हमें परमेश्वर से मिलवाता है। इसलिए विश्वास का होना हमारे लिए बहुत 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 जरूरी है। हालेलुया। दोस्तों, आप याद करिए, अगर आप Bible पढ़ेंगे, यीशु मसीह ने किसी को भी चंगा किया, जिस किसी को चंगा किया, यीशु मसीह ने कहा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है। हालेलुया। उसने अपने को महिमा नहीं दी, उसने परमेश्वर को महिमा नहीं दी, उसने विश्वास को महिमा दी, उसने तेरे विश्वास को महिमा दी। उसने कहा कि तूने चंगाई पाई अपने विश्वास के द्वारा, तूने विश्वास किया और तुझे चंगाई मिली। हालेलुया। धन्य है पिता परमेश्वर तू, धन्य है पिता परमेश्वर। हालेलुया। इसलिए विश्वास का होना हमारे जीवन में बहुत जरूरी है। दोस्तों, आप विश्वास करिए कि आपने सब कुछ पा लिया है। हम कलीसिया जाते हैं कुछ पाने के लिए, हम कलीसिया जाते हैं चंगाई पाने के लिए, अपनी नौकरी पाने के लिए, सुख पाने के लिए। लेकिन दोस्तों, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, Bible कहती है कि यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर ने हमें सब कुछ दे दिया है। हमें सिर्फ विश्वास के साथ कलीसिया जाना है ताकि हमारा संबंध, हमारा प्यार, हमारा रिश्ता परमेश्वर के संग दृढ़ रहे, हमारा रिश्ता परमेश्वर के संग और मजबूत हो जाए। इसलिए परमेश्वर चाहता है, इसलिए यीशु चाहता है कि हमारा विश्वास हमारे अंदर बना रहे।
Bible के हर पद में जहां जहां आप देखेंगे यीशु मसीह को चंगाई चमत्कार करते हुए, वहां विश्वास उन्होंने दिया है, वहां पर विश्वास उन्होंने जगाया है। हालेलुया। थोमा जो उनका पुत्र, जो उनका चुना हुआ चेला था, हालेलुया, जब यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा हो गए, हालेलुया, उसके दोस्तों ने कहा, उसके चेलों ने कहा, थोमा हमने प्रभु को देखा है, हालेलुया। लेकिन थोमा ने क्या कहा? हालेलुया। तब उसने कहा, जब तक मैं उसके हाथों में कीलों के चिन्ह ना देख लूं, कीलों के छेद में अपनी उंगली ना डाल लूं, उसके पंजर में अपने हाथ ना डाल दूं, तब तक मैं विश्वास नहीं करूंगा। हालेलुया। वो थोमा जिसने यीशु मसीह को चमत्कार करते देखा, वो थोमा जिसने यीशु मसीह को पानी पे चलते हुए देखा, वो थोमा जिसने मुर्दों को जिंदा करते हुए देखा, आज वो कहता है कि मैं विश्वास नहीं करूंगा। हालेलुया। लेकिन मेरा पिता, मेरा यीशु अद्भुत है, मेरा यीशु महान है। हालेलुया, हालेलुया। उसने पृथ्वी और स्वर्ग का अधिकार प्राप्त कर लिया था, लेकिन फिर भी वो थोमा के पास आया और उसने कहा, अपने विश्वास को बढ़ा, अपने अविश्वास को दूर कर, और ये देख मेरे हाथों में छेद, ये देख उन कीलों के छेद, ये देख मेरे पंजर में छेद, अपने हाथ डाल और अपने विश्वास को बढ़ा, क्योंकि अगर तेरा विश्वास मजबूत नहीं होगा मेरे बच्चे, मेरे थोमा, तो तू जिंदगी में कुछ नहीं पा पाएगा, तू खो देगा सब कुछ। और उसी पल थोमा ने विश्वास किया और उसी थोमा ने पहला चेला था जिसने स्वीकार किया कि तू सिर्फ प्रभु ही नहीं है, तू परमेश्वर है। तू सिर्फ प्रभु ही नहीं है, तू परमेश्वर है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। आज का दिन, आज का दिन अद्भुत है, आज का पल अद्भुत है। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, हम जब सुनते हैं परमेश्वर के वचन को तो हमारे अंदर विश्वास जरूरी है कि हम उस विश्वास के द्वारा परमेश्वर के वचनों को सुने, उस विश्वास के द्वारा परमेश्वर के करीब जाएं। हालेलुया। तो आइए आज की, आज की सुबह हम प्रार्थना करते हैं, हम धन्यवाद देते हैं। पिता परमेश्वर, तूने हमें विश्वास दिया, तूने हमारे जीवन विश्वास जगाया, और हम सुनने वाले भाई बहनों के लिए मांगते हैं कि हमारा विश्वास बना रहे, दृढ़ रहे, चट्टान की तरह मजबूत रहे, चाहे आंधी आए, चाहे तूफान आए, चाहे कोई भी परिस्थिति हमारे जीवन में आए, लेकिन हमारा विश्वास ना डगमगाए जो यीशु में है, जो परमेश्वर में है, क्योंकि वही विश्वास हमें अनंत काल का सुख देगा, वही विश्वास हमें जीवन देगा, वही विश्वास हमें ज्योति कहलाएगा। हालेलुया। क्योंकि वही विश्वास है जो हमें सुख और आशीष और शांति देता है। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, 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 आमीन।